रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए। hi everyone, मैं shanti स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे cooking channel cook with S S में। आज मैं आपके साथ एक सब्ज़ी की recipe share करने वाली हूँ जो कि है dahi aloo, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए पहले हम छोटे साइज़ के aloo ले लेंगे। अगर आप बड़े aloo लेते हैं तो फिर उसके चार पीस करके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले इन आलूओं को हम बॉईल कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने इन्हें प्रेशर कुकर में डाल लिया है। साथ ही हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा पानी और एक सीटी आने तक हम इसे कुक कर लेंगे और उसके बाद प्रेशर कुकर को ठंडा होने देंगे। तो प्रेशर कुकर ठंडा हो गया है और aloo भी बॉईल हो चुके हैं। तो पानी गर्म है तो सबसे पहले इसे ठंडे पानी में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो मैंने पानी को चेंज कर लिया है और अब जो ये aloo हैं इनके छिलकों को हम निकाल लेंगे और सभी aloo को हम छील लेंगे। अब सभी आलूओं पे हम इस तरह से फोक से पोक कर लेंगे। साथ ही मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख लिया है। तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच ऑयल यूज़ किया है। ऑयल गरम हो जाने पर हम इसमें इन आलूओं को डालकर दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इन्हें दोनों साइड से इस तरह से पलटकर इन्हें लाइट गोल्डन होने तक पकाना है। तो aloo भी बनकर एकदम रेडी हैं। तो अब इन्हें हम यहाँ से निकाल लेते हैं और एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसी तेल में हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो इसमें मैंने डाला है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सरसों के दाने और जब ये चटक जाएं तो हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने एक प्याज यूज़ की है और इसे चला लेंगे हम। प्याज को हमें ब्राउन करना है तो अच्छे से भून लेंगे प्याज को लो फ्लेम पे।
थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम प्याज की तरह अच्छे से भून लेंगे। तो प्याज हमारे बनकर बिल्कुल रेडी हैं, ये अच्छे से ब्राउन हो गए हैं, लाइट ब्राउन हो गए हैं। तो अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर दो छोटे टमाटर यूज़ किए हैं। इसे हम मिक्स कर लेते। अब इसमें हम लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। मैंने दो हरी मिर्च का यूज़ किया है और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक कटोरी दही ली है। ये खट्टा दही नहीं है, नॉर्मल दही है। इसमें हम सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर। और अब दही और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब दही का मिक्सचर हम इसमें डाल लेंगे और जब भी हम दही ऐड करते हैं तो हमें दो से तीन मिनट तक लगातार इसे चलाना होता है ताकि जो दही है वो इसमें फटे ना। सो दो से तीन मिनट तक हम इसे लगातार इसी तरह से चलाते रहेंगे। अब इसमें डालेंगे हम गरम मसाला। तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाला है इसमें और थोड़ी सी कसूरी मेथी, इससे स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है, तो आप ज़रूर ऐड करें। इसे मिक्स कर लेंगे हम और इसके तेल छोड़ने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए मसाले ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। तो इसमें अब हम aloo डाल लेंगे और aloo के साथ भी सारे मिक्सचर को अच्छे से मिला लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें हम पानी डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर एक कप पानी का यूज़ किया है। आपको जिस हिसाब से ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब इसे ढककर हम पूरे पाँच मिनट के लिए इसे पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे रख लेंगे। अब तो पाँच मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटा के देख लेते हैं। जो हमारी सब्ज़ी है उसने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। और बस अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे कर लेंगे मिक्स। और देखिए हमारी dahi aloo ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और अपने व्यूज़ मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा। तो कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ एक और नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.